कॉन्ग्रेचुलेशंस फ्रेंड्स, हमारा कमर्शियल प्लेटफॉर्म कमर्शियल वर्जन यानी कि नया इकोसिस्टम, नया O-Connect, नया ओ वॉलेट, ये सब कुछ लाइव हो चुका है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने चेक कर लिया होगा। अगर नहीं चेक किया तो चेक जरूर कीजिए। आपके माई वॉलेट में आपका 97 ओ कॉइन भी बैक आ चुका है, यानी कि आपके माई वॉलेट में अगर आप एक फाउंडिंग मेंबर हैं तो आपके माई वॉलेट में टोटल 107 यानी कि 107 ओ कॉइन उपलब्ध हो चुका है। इसे आप प्रोडक्ट पैकेज Buy करने में यूज कर सकते हैं फ्रेंड। तो मैंने काफ़ी अच्छे से चेक किया है, हर एक फीचर को मैंने यूज किया है, चेक किया है, हर एक ऑप्शन को चेक किया है। साथ में मैंने अपने अकाउंट को भी एक्टिवेट किया है, यानी कि O-Connect का जो फर्स्ट पैकेज है, क्वार्टरली पैकेज, उसको मैंने Buy किया है, वहाँ पर अपना डेबिट कार्ड यूज़ किया है। तो ये सब कुछ यूज़ करने के बाद, चेक करने के बाद, यानी कि कमर्शियल प्लेटफॉर्म हमारा जो लाइव हुआ है तो उसे कंप्लीट चेक करने के बाद, यूज़ करने के बाद ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना हो, आप बहुत ही आसानी से पैकेज को Buy कर सके एंड इंजॉय कर सके फ्रेंड्स कमर्शियल प्लेटफॉर्म का। सो, आज की इस वीडियो में हम केवल और केवल O-Connect Package कैसे Buy करें, कैसे परचेज करें, कैसे एक्टिवेट करें अपने अकाउंट को, इसके बारे में बात करने वाले हैं। बाकी अदर फीचर्स के बारे में हम किसी नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, अदर वीडियो में बात करेंगे। इस वीडियो में केवल और केवल अकाउंट को कैसे एक्टिवेट करें उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो बहुत ही बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, इजी स्टेप्स को फॉलो करके अपने अकाउंट को एक्टिवेट कर सकते हैं, मींस पैकेज को आप Buy कर सकते हैं फ्रेंड्स। इसके लिए सबसे पहले आप सभी जानते हैं कि आप अपना इकोसिस्टम लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करना आप सभी जानते हैं, आपका ईमेल एड्रेस एंड आपका पासवर्ड जो होता है उसके जरिए अपना इकोसिस्टम लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आप चीज़ों को चेक कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, पेमेंट करने से पहले दो चीज़ का ध्यान रखिएगा। पहला, आपका जो ब्राउज़र है, क्रोम ब्राउज़र या गूगल ब्राउज़र जो आप यूज़ करते हैं वो अपडेट होना चाहिए, नया वर्जन होना चाहिए। पहला चीज़ तो ये हो गया। दूसरा चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है तो आपका इंटरनेट भी फास्ट होना चाहिए, स्लो इंटरनेट में एक्टिवेट मत कीजिएगा, अदरवाइज यहाँ पर आपको कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। यहाँ पर तीसरा पॉइंट ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, सीखिए, समझिए, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लीजिए कि अकाउंट को कैसे एक्टिवेट करना है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के बाद ही आप अकाउंट को एक्टिवेट कीजिए ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। फिलहाल इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस आपको बताने वाला हूं, Step by step आपको बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं कि किस प्रकार से अपना अकाउंट आप एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके लिए सिंपल सा प्रोसेस है फ्रेंड, आपको कुछ नहीं करना है, बहुत ही ईजी है, बहुत ही आसान है। जिस तरीके से आप पहले करते हैं उसी तरीके से करना है, यानी कि सबसे पहले आपको अपना इकोसिस्टम लॉगिन करना है। इकोसिस्टम लॉगिन करने के बाद आपको मेनू बार पर क्लिक करना है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये ऑप्शन पता होगा। सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में जो सर्कल जैसा घूमता रहता है उसी को हम मेनू बार कहते हैं, उसी पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आपको सबसे ऊपर दिखेगा, क्या दिखेगा?
मार्केट प्लेस, जहां से आपने ओ कनेक्ट के ट्रायल को स्टार्ट किया था। तो आपको मार्केट प्लेस पे क्लिक करना है। मार्केट प्लेस पे क्लिक करेंगे तो वहां पर ओ कनेक्ट के रिगार्डिंग गेट इट नाउ का ऑप्शन होगा। सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ओ कनेक्ट का पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। वहां पर सबसे पहले लिखा रहेगा, मतलब आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाएगा कि आपका फ्री ट्रायल जो था वो समाप्त हो चुका है, आपने 120 दिन यूज़ किया है, फ्री में यूज़ किया है, लेकिन अगर आपको अब यूज़ करना है, ओ कनेक्ट को यूज़ करना है तो उसे आपको परचेज़ करना होगा। परचेज़ करने के लिए आगे का आप प्रोसेस कर सकते हैं। वहाँ पर आपको टोटल अमाउंट भी दिखेगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं 90 दिन के लिए क्वार्टरली पैकेज है, 375 ओ कॉइन टोटल प्राइस है, वन मंथ कंपनी की तरफ से फ्री दिया गया है और वहाँ पे ढाई सौ डॉलर आपके वॉलेट से कटेगा, ये सब कुछ वहाँ पे दिखाएगा फ्रेंड्स। इसके बाद जब आप धीरे धीरे स्क्रॉल करेंगे तो आप देखते जाएंगे फ्रेंड्स कि आप जो पैकेज Buy करने वाले हैं तो उसके फीचर्स क्या क्या हैं वो भी आपको दिखाई देगा। और धीरे धीरे स्क्रॉल करेंगे तो आपको सब्सक्राइब का ऑप्शन मिलेगा। सब्सक्राइब के नीचे भी ऑप्शन दिया गया है मंथली का, एनुअली का, यानी कि ईयरली का, लेकिन वो ऑप्शन अभी एक्टिव नहीं है। केवल आप क्वार्टरली पैकेज Buy कर सकते हैं, आप सभी जानते हैं। तो वहाँ पर आपको जब आप स्क्रॉल करेंगे, देखेंगे तो आपको सब्सक्राइब का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली आपको सब्सक्राइब पर क्लिक कर देना है। सब्सक्राइब पर क्लिक करने के बाद ऑर्डर पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा, जहां पर आपको पेमेंट ऑप्शन भी दिखाई देगा, आपको कितना पे करना है वो भी आपको दिखाई देगा, आपके रेवेन्यू वॉलेट में कितना है वो भी आपको दिखाई देगा। आप सभी जानते हैं कि आपके रेवेन्यू वॉलेट में 107 ओ कॉइन रहेगा फ्रेंड्स। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे आप, सबसे नीचे जाएंगे, वहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा पेमेंट करने की रिगार्डिंग। पहला वीज़ा कार्ड, मास्टर कार्ड, या फिर दूसरा क्रिप्टो के ज़रिए। तो जो भी आपको ऑप्शन चूज़ करना है, जिसके ज़रिए आपको पे करना है, वो ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप क्रिप्टो चूज़ करते हैं तो क्रिप्टो के ज़रिए अगर आप पेमेंट करते हैं, एक्टिवेट करते हैं, तो आपका अकाउंट एक्टिवेट होने में कुछ समय लग सकता है फ्रेंड्स। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि वीज़ा कार्ड या फिर मास्टर कार्ड का यूज़ कीजिए अपने अकाउंट को एक्टिवेट करने के लिए, ताकि आपका अकाउंट जल्दी एक्टिवेट हो जाए फ्रेंड्स। तो अगर आपको वीज़ा कार्ड के ज़रिए या फिर मास्टर कार्ड के जरिए एक्टिवेट करना है तो आपको पे विथ कार्ड पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जितना आपको पे करना है टोटल ओ कॉइन भी वहां पर दिखेगा। फॉर एग्जांपल अगर आप एक फाउंडिंग मेंबर हैं तो आप सभी जानते हैं कि आपको अपने डेबिट कार्ड वगैरह से 143 यानी कि एक सौ तिरालीस ओ कॉइन पे करना है। तो वहां पर एक सौ तिरालीस टोटल वहां पर दिखेगा आपको। एंड वहां पे सामने एक ऑप्शन रहेगा, आसपास में ही एक ऑप्शन रहेगा कंफर्म ऑर्डर, आपको कंफर्म ऑर्डर पर क्लिक कर देना है। कंफर्म ऑर्डर पर क्लिक करने के बाद पेमेंट डिटेल्स का जो पेज होता है, जो फिल करने का पेज होता है, पेमेंट पेज होता है, वो आपके सामने ओपन हो जाएगा फ्रेंड। सबसे पहले आपको ब्रांड सेलेक्ट करना है। ब्रांड क्या होता है, यानी कि आपको वीज़ा कार्ड के जरिए पेमेंट करना है या फिर मास्टर कार्ड के जरिए पेमेंट करना है या फिर अमेरिकन एक्सप्रेस के जरिए पेमेंट करना है। तो आपको जिसके जरिए पेमेंट करना है तो उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। फॉर एग्जांपल वीज़ा कार्ड, तो वीज़ा कार्ड को आप सेलेक्ट कर लीजिए। ब्रांड सेलेक्ट करने के बाद दूसरा ऑप्शन रहेगा कार्ड होल्डर नेम फिल करने का। जिस कार्ड के जरिए, जिस डेबिट कार्ड के जरिए आप पेमेंट कर रहे हैं तो वो कार्ड किसके नेम से है, कार्ड होल्डर नेम क्या है, वो आपको यहाँ पर फिल करना है friends. Card holder name fill करने के बाद कार्ड नंबर आपको फिल करना है। आपके डेबिट कार्ड पर जो कार्ड नंबर होता है वो आपको फिल करना है। कार्ड नंबर फिल करने के बाद एक्सपायरी डेट, आपके कार्ड की जो एक्सपायरी डेट होती है वो आपको फिल करना है। एक्सपायरी डेट फिल करने के बाद आपको सीवीवी नंबर फिल करना है। सीवीवी नंबर आपके कार्ड के पीछे होता है, बैक में होता है, तो आप वहां पर देखिए, आप अपना सीवीवी फिल कीजिए। सीवीवी फिल करने के बाद पे नाउ पर क्लिक कर दीजिए फ्रेंड्स। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर, आपके मोबाइल नंबर पर, आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर, जो आपके बैंक से रजिस्टर्ड ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा। ठीक है, ओटीपी आप कॉपी कीजिए, नोट कीजिए। नोट करने के बाद ओटीपी को आप इंटर कीजिए और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ओटीपी इंटर करते समय ध्यान रखिएगा आपको टोटल 420 सेकेंड दिए जाएंगे वो ओटीपी फिल करने के लिए। अगर 420 सेकेंड कंप्लीट हो जाते हैं और अगर आप वहां पर ओटीपी फिल नहीं कर पाते हैं तो आपको अगेन वहां पे रीसेंड का ऑप्शन मिल जाएगा। आप रीसेंड पर क्लिक करके दूसरा ओटीपी भी प्राप्त कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ओटीपी इंटर करने के बाद आपको कंफर्म पर क्लिक कर देना है। अगेन रिपीट करता हूँ, ओटीपी इंटर करने के बाद कंफर्म पर क्लिक कर देना। कंफर्म पर क्लिक करते ही थोड़ा सा समय लेगा, मे बी कुछ सेकंड या फिर एक मिनट ले सकता है, राइट। सो उसको आप समय दीजिए, वहाँ पर आपको पर्सनली कुछ नहीं करना है। तो जैसे आप कंफर्म पर क्लिक करेंगे कुछ ही सेकंड के अंदर आपको एक मैसेज आएगा सक्सेसफुल का। सक्सेसफुल का जब मैसेज आ जाए तो आप समझ जाइए कि आपका अकाउंट एक्टिवेट हो चुका है, मतलब आपने प्रोडक्ट को सब्सक्राइब कर लिया है और आपके वॉलेट में जो टोटल 107 ओ कॉइन था वो भी माइनस हो जाएगा क्योंकि आपने पैकेज को Buy करने के लिए यूज कर लिया है। तो इस प्रकार से अपने अकाउंट को एक्टिवेट कर सकते हैं। और लास्ट में आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहता हूं फ्रेंड्स कि अगर आपका हो सकता है, होना नहीं चाहिए, लेकिन अगर ऐसा हो कि आप अपना कार्ड डिटेल फिल करें, ओटीपी फिल करें, कंफर्म पर क्लिक करें, कंफर्म पर क्लिक करने के बाद अगर आपका अकाउंट एक्टिवेट ना हो, अगर आपका पेमेंट सक्सेसफुल ना दिखाए, लेकिन आपके बैंक अकाउंट से आपका पैसा कट जाए, पैसा कट जाए, लेकिन अगर आपका अकाउंट एक्टिवेट ना हो तो इस सिचुएशन में आपको कुछ नहीं करना है, आपको शांत हो जाना है, आपको दोबारा से एक्टिवेट नहीं करना, मतलब दोबारा से आपको पेमेंट नहीं करना। एक बार आपने कर दिया, वो onpassive को पता चल गया है, onpassive वो देख लेगी, समझ लेगी और आपका अकाउंट एक्टिवेट कर देगी, आपको दोबारा पेमेंट नहीं करना है। अगर ऐसा हो तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, जल्दबाजी में आपको अगेन पेमेंट नहीं करना है, तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग काफ़ी अच्छे से सीख पाए होंगे, समझ पाए होंगे कि किस प्रकार से आपको अकाउंट एक्टिवेट करना है। तो कुछ इस प्रकार से इजी स्टेप्स को फॉलो करके अकाउंट को एक्टिवेट कर सकते हैं, पैकेज को Buy कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए फ्रेंड्स। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।